नमस्कार मैं उकाव्य कोशिक और अब देख रहे हैं बिहार इंसोर्स बिहार के मुख मंतर इंतीस कुमार का समाधान यात्रा लगातार जाड़ी है इसी के तहत वो पाच परवड़ी को जो है कटिहार पहुंचने वाले हैं जहां वो तमाम सरकारी योजनाओं का निरक्षन कर जादे की कटिहार का जो जिला प्रिशासन है इसकी तैयारी को लेकर लगातार जोरो सोरो से जुटा हुआ है वहीं अगर बात करें कटिहार के दिगरी गाउं की तो वहां पे एक सक्स है जो मुख मंतरी के आगमन को लेकर काफी जादा उत्साहित है वहीं बात करें उस सक्स की तो जो सक्स है वो खास उत्साहित है दिगरी गाउं इस्थित जल जीवन हडियाली के जो नायाब मॉडल सरकार के सहयोग से उसके नीजी जवीन पर डेबलब किया गया है वह देखने के लिए खुद मुकमंतर नितीज कुमार जो है कटिहार पहुँचके दिगरी गाउं प अरोधसाहित भी है और क्या कुछ कह रहे हैं पहले आप वह सुने हमारे बिहार के मुकमंतरी स्री नितीज कुमार दी आ रहे हैं समाधान यात्रा के तरत इसमें देरी गौं को लिया गया है और हम जन्मीन किसान है सब को जैसे आप सेटनेट लगाए हुए हैं फोखर नया बनवाय हुए हैं और शिम्ला मिर्ज की खेती करते हैं और सीजन टामाटर करते हैं इस से लेके वह लुग मुकमंतरी जी तो जान सोचते हैं कि ने हमारे किसान जो है बढ़ियां से खेती करें आगे प्रोग्रेस करें इसी के चलते मुकमंतरी जी यहाँ पर मेरे हमको तैसा लग रहा है कि क्या बोलें उसके बारे में तो कुछ नहीं बोल सकते हैं तो इस इलाके का हम काया कलब बदल देंगे इसमें हम एक बढ़ियां पार्क बनाएंगे और यहां पर बढ़ियां इसको पार्के में रूप में डवलफ करेंगे चार तरफ लेकिन मुख मंतरी जी जदी हमको सहयोग कि यह जल्दी इसको बना देंगे अपने अरुन भगत जो किसान है उनको सुना जिनका कहना है कि मुख मंतरी के इस यात्रा को लेकर वह काफी उत्साहित है और साफ तोर पर कहना है कि उन्होंने तलाब बनाकर मचली पालन का जो काम किया है उसमें उन्हें बिहार सरकार के तरफ से मदद मिलेगा तो और वो आगे अपने काम को बढ़ाएंगे वहीं इस बिसाह में जब अस्थानियें लोगों से बात की गए ग्रामिन से बात की तो वह क्या कुछ कह रहे है कि खुशी से भढ़ गया है और मुखमंत्री जी आएंगे और सब से मिलेंगे बात करेंगे उसका यात्रा है यात्रा में वह सब चीज का बाचित और देखवाल भी करेंगे अरुण जी को तो हम करीब 8-9 सास है अरुण जी से बेक्तिगत परिचय है मेरा इनके यहां बराबर आते जाते रहते हैं इधर कुछ दो तीन सालों से इनका खेती में रुजान काफी बढ़ गया है और बराबर इनको हम देखते रहते हैं और प्रसाज भी करते हैं और खु लिए मोस्पог का में यृजपोल और से इंको हमें बहुत खुशी होगा हम अभी इदर से घुजर रहे थे तो देखे हम भी आ गया और उश्ने को सुना जिनका कहना हो हु ,कशान है उनके परिकर काफी सराहना है और कह रहे हैं कि वो मुख मंतरी को आने को लेकर काफी उत्साहित है बता दे कि कटिहार मुख मंतरी पाच फरवडी को पहुचेंगे और उनके आगमन को लेकर तमाम जिला प्रिशासन की ओर से तयारिया कर ली गई है और वहीं दिगरी गाउं पहुचा जाएगा जहां पे अ अधाल के लिए खबर में इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यबाद